क्लास नाइन्थ चैप्टर फोर्टीन और जनरल नॉलेज की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण ओजोन परत, ozon layer. कैसे बनती है ozon layer, क्या काम करती है ozon layer और ozon layer को हानि पहुंचाने वाले पदार्थ कौन-कौन से हैं। वायुमंडल में जो ऑक्सीजन पाई जाती है वो दो रूपों में पाई जाती है। एक तो वो पाई जाती है दो परमाणु वाले अणु के रूप में, जिसको हम ऑक्सीजन अणु कहते हैं, और एक वो पाई जाती है तीन परमाणु वाले अणु के रूप में, जिसको हम ओजोन कहते हैं। तो ऑक्सीजन को O2 और ओजोन को O3। मतलब ऑक्सीजन के अगर दो परमाणु हैं तो वो जो अणु होगा वो ऑक्सीजन अणु है, और ऑक्सीजन के अगर तीन परमाणु हैं तो वो जो अणु है वो ओजोन का अणु है। अब ये ओजोन जो है ये ऑक्सीजन की तरह नहीं है बच्चों। एक्चुअली ओजोन एक घातक विष है। ऑक्सीजन तो ठीक है कि सभी जीवधारियों के लिए, जो वायवीय जीव हैं मनुष्य सहित, उन सब के लिए ऑक्सीजन तो जरूरी है, लेकिन ओजोन क्या है? घातक विष है। तो ओजोन हानिकारक है। लेकिन साथ में एक और महत्वपूर्ण बात क्या है कि जो वायुमंडल में ओजोन की जो परत है, वो ओजोन की जो परत है, ozon layer है, वो हमारे लिए फायदेमंद है। अब वायुमंडल में वो कहाँ है? उच्चतर स्तर पर अगर देखें तो मध्यमंडल में ओजोन परत पाई जाती है। ये मध्यमंडल होता है क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच में। मतलब आप ये मान के चलिए कि 12 किलोमीटर तक तो क्षोभ मंडल है, ठीक है, और 80 किलोमीटर तक समताप मंडल है, 12 से 80 के बीच में। तो जीरो टू ट्वेल्व किलोमीटर क्षोभ मंडल और ट्वेल्व टू एटी किलोमीटर समताप मंडल है, और इसके बीच में मतलब लगभग 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर के बीच में ओजोन परत पाई जाती है। यद्यपि इसकी मोटाई मौसम और भौगोलिक दृष्टि से बदलती रहती है। और होता क्या है कि जो ओजोन बनती कैसे है, ओजोन की परत बनती कैसे है, होता क्या है कि ये यहाँ जिस जिस बात को हम कह रहे हैं मध्यमंडल में, वहाँ क्या होता है कि जो उच्च ऊर्जा वाले पराबैंगनी विकिरण होते हैं वो ऑक्सीजन अणुओं को विघटित कर देते हैं, तो स्वतंत्र ऑक्सीजन बन गए, और फिर ये स्वतंत्र ऑक्सीजन ऑक्सीजन अणु से संयुक्त होकर ओजोन का अणु बना लेते हैं। अब इससे क्या होता है कि जो ओजोन का अणु बन गया तो मतलब ये ओजोन बन गई, तो ओजोन की ऐसी लेयर ये आपकी मध्यमंडल में पाई जाती है, और ये जो ओजोन की लेयर होती है ये सूर्य से आने वाले जो हानिकारक पराबैंगनी विकिरण है उनको रोकती है। तो ये डेफिनेटली अगर ये विकिरण पृथ्वी पर आ गए तो पृथ्वी पर त्वचा का कैंसर हो सकता है। पराबैंगनी विकिरणों की जो बढ़ती मात्रा है वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी प्रभावित करती है, जैव विविधता को हानि पहुंचाती है, सूक्ष्म जीवाणुओं को तो बहुत ही खतरा है, समुद्री जीवों को भी खतरा है। तो ये पराबैंगनी विकिरणों को पृथ्वी पर आने से कौन रोकता है? ओजोन परत रोकती है, और इससे त्वचा का कैंसर हो सकता है और जीवधारियों पर भी इसका, जीवधारियों और वनस्पति पर बहुत हानिकारक प्रभाव इसका पड़ता है। तो ये बड़ी एक मज़ेदार बात आपको दिखाई दे रही होगी कि पराबैंगनी विकिरण जो है वो वही पराबैंगनी विकिरण क्या करते हैं, ऑक्सीजन को ओजोन में कन्वर्ट करते हैं, है ना, अपनी एनर्जी से। और बाद में क्या करती है कि जब ओजोन की परत बन जाती है तो वह उन्हीं हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को पृथ्वी पर आने से रोक देती है। तो हमारी पृथ्वी पर क्या है कि जीवन की इससे रक्षा होती है। और महत्वपूर्ण रूप से इससे क्या हो सकता है, त्वचा का कैंसर हो सकता है। लेकिन अब जैसा कि हमें पता है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे रसायन क्या कर रहे हैं, ओजोन परत को हानि पहुंचा रहे हैं। और अभी हमने तो कहा कि पृथ्वी पर जीवन संभव होने में ओजोन परत का बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन अब क्या है कि हम ही पृथ्वी पर जो है रेफ्रिजरेटर और अग्निशमन में क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे रसायनों का उपयोग करते हैं, तो फिर ओजोन परत को उससे क्या हो रही है, हानि पहुंच रही है। और ओजोन परत की ये जो हानि है, एक्चुअली क्या हो रहा है कि अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन परत में पहली बार छिद्र देखा गया है। तो ये कहीं ना कहीं ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन का इसमें योगदान है। एक्चुअली क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या है, क्लोरीन और फ्लोरीन युक्त कार्बन यौगिक है, बहुत स्थायी होते हैं और किसी भी जैव प्रक्रिया द्वारा विघटित नहीं होते हैं। तो जब ये ओजोन परत के समीप पहुंचते हैं तो ओजोन अणुओं के साथ रिएक्शन करके उसका क्या कर देते हैं, क्षरण कर देते हैं। तो ये ओजोन में इस तरीके से क्षरण होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा। और ओजोन की जो मात्रा मापने की इकाई है वो है डोबसन, ये वैज्ञानिक के नाम पर है। और क्या है इकाई, डोबसन। और याद रखिएगा एक और बहुत महत्वपूर्ण बात कि जो विश्व ओजोन दिवस है वो प्रतिवर्ष 16 सितंबर को मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो हानिकारक जो रसायन ये मनुष्य द्वारा उत्पन्न किए जा रहे हैं, इस पर काफ़ी कुछ रोक लगाई गई है। धन्यवाद।